दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Dhoop Aratrik में। दोस्तों, जो मैंने Gupt Navratri की प्रसाद के विषय में मैंने जो वीडियो बनाया था, यानी कि मैंने प्रसाद के विषय में जो कहा है आपसे कि प्रसाद को जो है खाना नहीं चाहिए, तो इसे लेकर बहुत सारे लोगों ने मुझसे बहुत सारे सवाल पूछा है। कुछ ने तो ये भी कहा है कि जो दूसरे यूट्यूबर हैं वो आपके इस विषय को समर्थन तो नहीं करते हैं, तो क्या यह सही है या फिर आपने गलत इन्फॉर्मेशन दे दी है। सबसे पहली बात, मैं यहाँ पर तो किसी के साथ कोई कंपटीशन नहीं कर रहा हूँ। हाँ, जिस यूट्यूबर ने या फिर जिन जिन्होंने भी आपको शायद बताया होगा, वो उन्होंने अपने पॉइंट ऑफ व्यू से, अपनी शिक्षा के अनुसार बताया है, तो वो उनका जो कहना है वो गलत है, मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ। उन्होंने अपनी शिक्षा के अनुसार, अपनी जानकारी के अनुसार आपको बताया है। मैंने जहाँ तक जानकारी हासिल की है, मैंने जहाँ तक देखा है, मेरी जहाँ तक अनुभव है, मेरी जहाँ तक पढ़ाई है, मैं उसी तक जो है आप लोगों को बताया है। तो इसलिए जो है दूसरे यूट्यूबर इसका समर्थन कर रहे हैं या नहीं कर रहे, इस विषय को लेकर मेरी कोई अलग से कोई चिंता नहीं है, क्योंकि ये मैं कोई जो है कोई ये विषय नहीं चला रहा हूँ कि जैसे कहते हैं ना कि एक हैशटैग चलाते हैं लोग कि इसका कितना समर्थन किया जाएगा, तो ये मेरा कोई हैशटैग नहीं है कि मैं इस हैशटैग को समर्थन में जोड़ना चाहता हूँ कि लोग इसका कितना समर्थन करेंगे और कितना समर्थन नहीं करेंगे। हर किसी का मत, हर किसी के पूजा पद्धति जो है वो अलग होते हैं। बहुत सारी प्रदेश में तो अलग अलग चीज़ें होती है, जैसे कि देखिए बहुत सारे लोगों का जो है सूखा नारियल ही पूजा में घट के ऊपर स्थापना की जाती है, यानी कलश स्थापना के लिए ज़रूरी होता है। बहुत सारी जगह पर जो है सूखा नारियल नहीं इस्तेमाल होता है, वहाँ पर कच्चे डाब का यानी कि जो हरे नारियल होते हैं उसका इस्तेमाल किया जाता है। तो किसी का भी मत जो है ना उसे गलत नहीं बोलना चाहिए, हर किसी का मत अपना अपना होता है। श्री रामकृष्ण जी कहते हैं, श्री रामकृष्ण परमहंस का कहना है कि जितने भी हमारे मत ने मत है ना, उतना ही हमारे लिए पथ खुल जाता है। यानी कि जितने भी मत से हम चलेंगे वो हमें एक पथ की तरफ यानी कि ईश्वर को प्राप्ति की तरफ लेकर चलता है। तो मैं यहाँ पर किसी के मत के विषय में बात नहीं कर रहा हूँ और ना ही मुझे कौन समर्थन कर रहा है और कौन नहीं कर रहा है, मुझे इस विषय में कोई चिंता है। मेरी जानकारी जहाँ तक मेरी शिक्षा है मैं आप लोगों को दूंगा। हाँ, ये आप पर निर्भर करेगा कि आप जो है इस विषय को जो है ग्रहण करेंगे या नहीं करेंगे। ज़रूरी नहीं है दोस्तों कि आपको मेरे विषय के साथ जो है समर्थित होकर मेरे विषय को ही हमेशा ग्रहण करना है। अगर आपको सही नहीं लगता है ये विषय तो आप ग्रहण ना भी कर सकते हैं, आप स्वतंत्र हैं संपूर्ण रूप से। प्रसाद के विषय में जो एक कन्फ्यूजन मुझे लगता है कि प्रसाद को लेकर हम ना बहुत ज़्यादा एक केंद्रित भावनाओं में सोच रहे हैं, मतलब हम एक सीमा, एक दायरे में सोच रहे हैं कि प्रसाद जो है वो केवल खान पान के वस्तु ही है। नैवेद्य के बारे में कहा गया है कि जो भी वस्तु हम निवेदन करते हैं, यानी कि माँ को जो भी वस्तु हम लोग निवेदन करते हैं वो नैवेद्य हो जाता है। तो उसमें धूप दीप भी नैवेद्य समान ही होता है। जो शाक्त परिवार होते हैं ना दोस्तों, तो शाक्त परिवार में ये जो है, यानी कि जिन घरों में जो है शाक्त मत से पूजा होती है तो उन्हें शाक्त परिवार कहते हैं। पर ज़रूरी नहीं है कि उस घर के हर सदस्य जो है वो शाक्त मंत्र से दीक्षित हो। पर वहाँ पर क्या होती है, क्योंकि जैसे कि काली पूजा हो गई या फिर Durga Puja के समय जो संधि पूजा होती है वो संपूर्ण शाक्त मत से होती है। वैसे ये श्यामा काली माँ की जो पूजा होती है, यानी कि जो श्याम वर्ण की काली माँ की पूजा होती है, वो वैष्णव मत से भी की जाती है कई कई घरों में। पर मूल रूप से काली पूजा जो है और जो माँ चंडी की मतलब चामुंडा रूप में जब संधि पूजा के समय माँ की पूजा की जाती है तो उस समय जो है पूरी तरीके से शाक्त मत से ही पूजा होती है। तो शाक्त मत से जब पूजा होती है तो ज़्यादातर मैंने जो देखा है, मैंने जिन घरों में पूजाओं में देखा है, तो गृहस्थ जो है शाक्त मत की पूजा के प्रसाद को अलग से ग्रहण नहीं करते, यानी कि जो भोग खाने की वस्तु चढ़ाते वो जो है वो शाक्त दीक्षित जो पुरोहित होते हैं या फिर आचार्य होते उन्हें ही संपूर्ण रूप से उन्हें दान कर देते। कैसे कहते हैं कि ये जो है ये जिह्वा से और जो है दांत से चबाकर या फिर इस तरीके से इस प्रसाद को नहीं लेना चाहिए। बहुत सारे लोग शायद ये कह सकते हैं कि हाँ, कहाँ पर पुराण में तो इसका कोई उल्लेख नहीं है। तो सबसे पहली बात है कि हमारे ये जो शास्त्र है ना, हिंदू शास्त्र जो है वो बहुत सारे हैं। केवल अगर हम एक पुराण में उसे ढूंढने की कोशिश करेंगे और एक पुराण में ही हम उसका जवाब मांगने की कोशिश करेंगे तो मुझे लगता है वो संपूर्ण जवाब हमें नहीं मिलेगा। हमारे जो तंत्र, देखिए दोस्तों, पुराण जो है ना वो हमें इस साकार मूर्ति में जो है भगवान की किस तरह से पूजा होगी ये वो बताता है, यानी कि भगवान की साकार मूर्ति की जो है वर्णना वो हमारे सामने करते हैं और किस तरीके से जो है हम गृहस्थ जो है सहज तरीके से पूजा करेंगे ये जो है वो हमें पुराण बताता है। और तंत्र क्या है? तंत्र शास्त्र वो होता है ये जो कि पूजा के किसी भी कर्मकांड, किसी भी जो है कौशल है, यानी कि किसी भी प्रकार की जो पद्धति, आराधना पद्धति है वो तंत्र से ही आता है, इसे तंत्र कहा जाता है। जैसे पूजा तंत्र, आरती तंत्र, ये हो गया तंत्र। और वैदिकता हमें क्या सिखाता है? वैदिकता हमें जो है ये वो निराकार उपासना को सिखाता है, यानी कि एक मेवा द्वितीयम, अर्थात जो है दोस्तों कि ये इस समय जो कि ये गुप्त नवरात्रि में, क्योंकि ये साधना की पूजा है, तो इस तरीके से एक मेवाद्वितीयम यानी कि माँ ही सर्वस्व है, तो माँ की जो है वायु और अग्नि तत्व के साथ जो है माँ की उपासना की जाती है और इसलिए ये जो है इस तरीके से ये माँ को वो जो है दोस्तों वो ये धूप दीप को ही बहुत ज़्यादा प्रसाद के रूप में जो है ना ग्रहण किया जाता है, यानी कि माँ के आशीर्वाद के रूप में ग्रहण किया जाता है। और प्रसाद की फेंकने की अगर बात होती है, यानी कि प्रसाद को अगर आप फेंकने की बात कर रहे हैं, तो मैंने एक बार भी ये नहीं कहा है कि आपको रास्ते में जाकर फेंक देना चाहिए। मैंने जलाशय में प्रवाहित करने को कहा है या फिर चिड़िया को खिलाने की कहा है। तो देखिए दोस्तों, ये किसी भी प्रकार से फेंकना तो नहीं हुआ। अगर आप पानी में प्रवाहित करते हैं ना, तो वहाँ पर रहने वाले जो प्राणी होते हैं, यानी कि पानी में प्रवाहित करने से जो मछली होते हैं या फिर जो दूसरे प्राणी पानी में रहते हैं, तो वो तो उनका खाद्य बन गया। तो प्रसाद एक तरीके से ना, एक तरीके से आप तो किसी प्राणी को ही खिला रहे हैं, तो ये फेंकना कैसे हो गया? ये किसी भी प्रकार से फेंकना नहीं है। और बहुत सारे लोग इसे तांत्रिक कह रहे हैं कि ये तांत्रिक विधि है, इसलिए ये जो है इसे ग्रहण नहीं करना चाहिए। नहीं दोस्तों, तंत्र और तांत्रिकता में बहुत अंतर होता है। तांत्रिक जो होता है, तंत्र जो होता है, वो एक पद्धति होता है, एक टेक्निक होता है, यानी कि आराधना पद्धति। हम किस किस तरीके से आरती करेंगे, हम इतने बार जो घुमाएंगे या फिर इस तरीके से जो है निवेदन करेंगे, तो ये होता है, ये जो है वो तांत्रिक, यानी कि माफ़ कीजिएगा दोस्तों, ये तंत्र होता है, यानी कि ये तंत्र पद्धति होता है, आराधना पद्धति होता है। तांत्रिक तब होता है जबकि इसके साथ मंत्र को जो है ना प्रयोग किया जाता है। तंत्र यानी कि क्रिया के साथ जब है मंत्र को प्रयोग करके किसी विशेष उद्देश्य के लिए जो है ना उसका प्रयोग होता है, यानी कि तंत्र मंत्र कहा जाता है ना, तंत्र मंत्र। तो तंत्र के साथ जब मंत्र की शक्ति को मिलाकर जब इसे प्रयोग किया जाता है तो उसे जो है ना तांत्रिक विधि या तांत्रिक पूजा कहा जाता है, या फिर तांत्रिक साधना आप कुछ भी कह लीजिए। तो तंत्र साधना एक अलग विषय है, तंत्र साधना गृही नहीं कर सकते। पर शाक्त मत में ये जो होता है ना दोस्तों, वो एक तरीके से माँ की निराकार उपासना होती है कि माँ ही सर्वस्व है, माँ से बढ़कर और कुछ नहीं है, माँ ही आदि है और माँ ही अनंत है। इस तरीके से माँ की पूजा की जाती है। तो इसलिए जो निराकार तत्व होते, क्योंकि वायु और अग्नि जो होते हैं ना, ये निराकार तत्व होते हैं और इसे देव तत्व भी कहा जाता है। कहते हैं कि भगवान इसके माध्यम से जो है वो हर वस्तु को जो है स्वीकार करते। तो इसलिए जो है इस अग्नि और वायु के माध्यम से ही जो है ना इस समय पूजा के ऊपर खास जो है जोर दिया गया है। पर देखिए दोस्तों, अगर आप जो है आपके घर में देवी माँ प्रतिष्ठित है, आपके चाहे वो फोटो में हो या फिर मूर्ति में हो, और अगर आपने गुप्त नवरात्रि की कोई संकल्प नहीं ली है और संकल्प लेकर अगर आप पूजा नहीं कर रहे हैं और आप प्रतिदिन की पूजा करते हैं, यानी कि देवी माँ की आप प्रतिदिन की पूजा करते हैं, तो उसमें आप भोग प्रसाद ज़रूर चढ़ा सकते हैं और उसे ग्रहण भी कर सकते हैं। ये सिर्फ गुप्त नवरात्रि के लिए ही मैंने कहा है, क्योंकि ये गृहस्थ का धर्म होता है। जो वो गृहस्थ जब पूजा करते हैं ना माँ की, तो उसमें ये जो है ये क्या होता है, माँ को भोग प्रसाद चढ़ाकर वो अपने जो है परिजन जो दोस्त होते हैं उनमें बांटते हैं। तो ये भी एक प्रकार से गृहस्थ का धर्म ही है कि जो प्रसाद वो चढ़ाते वो सब में बांट कर फिर वो जो बचे उसको ग्रहण करे। तो ये गृहस्थ धर्म हो गया। इसलिए मैंने कहा कि इस पूजा में जो है प्रसाद की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप चढ़ाते, क्योंकि ये साधना की पूजा है, तो आपको इस प्रसाद को जो है खुद ग्रहण ना कर कर पानी में और चिड़िया को खिला देना चाहिए, क्योंकि इस तरीके से भी आप किसी ना किसी को प्रसाद खिला ही रहे हैं। तो आप अंतर्निहित अर्थ को जो है ना अगर थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे दोस्तों, यानी कि भीतर के अर्थ को, तो मुझे लगता है किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं होगा। और प्रसाद के भावना को कभी भी जो है ना इतने संकीर्णता से मत सोचिए कि केवल खान पान के वस्तु ही प्रसाद है। जो भी सारे वस्तु निवेदन करते हैं हम, धूप दीप पुष्प चंदन, ये जो कुछ भी हम निवेदन करते हैं ना वो नैवेद्य ही हो जाता है। तो प्रसाद को इतना ज़्यादा संकीर्णता से मत सोचिए। हाँ दोस्तों, ये सच में ये बहुत ही बड़ी बात है कि भगवान का प्रसाद किसी भी रूप में हमें मिले ना, तो वो हमारे लिए बहुत बड़ी सौभाग्य की बात होती है। इसलिए प्रसाद को किसी भी प्रकार से इतनी संकीर्णता में मत बांधिए दोस्तों, बिल्कुल मत बांधिए कि जो है केवल खान पान की वस्तु जो है वो हमारे उदर पूर्ति करता है, यानी कि उसे खाकर हमें अच्छा लगता है, तो इस वजह से ही हम जो है उसे ही केवल प्रसाद के रूप में ग्रहण करेंगे। बाकी जो भी सारे नैवेद्य है जो कि निवेदन के वस्तु है उन्हें हम प्रसाद नहीं मानेंगे। इस तरह की भावना मुझे नहीं लगता दोस्तों कि सही है। इससे बहुत ही संकीर्णता आ जाती है मन में और हम जो है ये बहुत ही ज़्यादा संकीर्णता में चले जाते। तो प्रसाद की भावना को हमेशा उदार रखिए, हमेशा जो है ओपन रखिए। जैसे कि ये अब धूप दीप ये जो वो सारी चीज़ें हैं ना, ये नैवेद्य की तरह ही हम लोग माँ को निवेदन करते हैं। इसके जो पवित्र धुएँ होते हैं ना, वो भगवान उसे ग्रहण करते हैं अग्नि और वायु तत्व के माध्यम से। तो ये इसका जब हम ताप लेते हैं तो ये भी हमारे लिए प्रसाद ग्रहण के समान ही है। तो प्रसाद के इस विषय को जो है ना दोस्तों बहुत ही ज़्यादा उदारता से देखिए, तो देखिए ऐसे जो इसके अंतर्निहित अर्थ है वो आपके सामने बहुत ही सुंदरता से स्पष्ट हो जाएगा। तो दोस्तों मुझे लगता है जो भी कन्फ्यूजन आपके मन में था वो दूर हो चुका है। मैं यहाँ पर और बहुत ज़्यादा इस विषय को लेकर बढ़ाना नहीं चाहता हूँ। अगर आपको जो है तंत्र और तांत्रिक इन विषयों की अगर डिफरेंसेस या फिर ऐसी कोई विषय है जो आपको लगता है कि आपको जानकारी लेनी चाहिए, यानी कि आप जानना चाहते हो उस विषय में, तो आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बता सकते हैं। मैं आगे चलकर जो है उसके ऊपर वीडियो बनाने की ज़रूर कोशिश करूँगा। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दे। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।